दोस्तों, आज मैं आपको सकट चौथ व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। माघ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को सकट चौथ का व्रत किया जाता है। और दोस्तों, इस साल अर्थात 2022 में संकष्टी चतुर्थी का व्रत किया जाएगा 21 जनवरी शुक्रवार के दिन और चतुर्थी तिथि इस दिन प्रारंभ हो जाएगी सुबह के आठ बज के इक्यावन मिनट से। वहीं चतुर्थी तिथि समाप्त होगी 22 जनवरी को सुबह के नौ बज के चौदह मिनट पर। साथ ही सकट चौथ वाले दिन चंद्रोदय का समय होगा रात के नौ बजे। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार इस बार सकट चौथ पर कई शुभ संजोग भी बन रहे हैं, जैसे कि इस बार सौभाग्य योग बन रहा है। यह शुभ योग 21 जनवरी को दोपहर तीन बज के छः मिनट तक रहेगा। वहीं इसके बाद शोभन योग शुरू हो जाएगा और शोभन योग और सौभाग्य योग में कोई भी काम करना अत्यंत शुभ माना जाता है। इस काम से सफलता की प्राप्ति होती है। साथ ही आपको बता दें कि सकट चौथ वाले दिन अभिजीत मुहूर्त दोपहर के बारह बज के ग्यारह मिनट से शुरू होगा और ये रहेगा बारह बज के चौवन मिनट तक। सकट चौथ के व्रत को कई नामों से जाना जाता है, जैसे कि संकटा चौथ, संकष्टी चतुर्थी, तिलकुट चौथ, तिल चौथ, माघी चौथ। ऐसी मान्यता है कि जो भी महिलाएं इस व्रत को पूरी भक्ति भावना से श्रद्धा पूर्वक नियम पूर्वक करती हैं, उनके संतान दीर्घायु होते हैं एवं सुख समृद्धि से परिपूर्ण होते हैं। इस व्रत को निर्जला किया जाता है। सारे दिन भगवान श्री गणेश के मंत्रों का जप करते हुए शाम के समय भगवान श्री गणेश एवं समस्त शिव परिवार की विधिवत पूजा अर्चना करें। भगवान श्री गणेश की पूजा अर्चना के उपरांत उन्हें 21 दुर्वा ओम गम गणपति नमः मंत्र का जप करते हुए समर्पित करें। पूजा में भगवान को शकरकंद, तिल और गुड़ से बनी मिठाइयाँ, लड्डू और मोदक का भोग लगाएं। साथ ही भगवान श्री गणेश के मंत्रों का जप करें, कथा का श्रवण करें और इसके बाद भगवान श्री गणेश एवं समस्त शिव परिवार की आरती करें। यह व्रत चंद्रमा को अर्घ देने के उपरांत ही पूर्ण होता है। चंद्रमा को अर्घ देने के बाद आप सात्विक भोजन या फलाहार खा करके व्रत का पारण करें। अब संकष्टी चतुर्थी व्रत कथा जान लेते हैं। कथा सुनने से पूर्व भगवान श्री भालचंद्र गणेश का ध्यान करें। ओम गम गणपति नमः मंत्र का जप करते हुए श्रद्धा पूर्वक कथा का श्रवण करें। पार्वती जी ने पूछा, हे पुत्र, माघ के महीने में किन गणेश की पूजा करनी चाहिए? उस दिन पूजन में किस चीज का भोग लगाना चाहिए और किस प्रकार का आहार देना चाहिए? इसे विस्तार पूर्वक बताने का अनुग्रह करें। गणेश जी ने उत्तर दिया, हे माता, माघ माह में भालचंद्र नाम के गणेश जी की पूजा करनी चाहिए। हे माते, इस दिन तिल के दस लड्डू बनाएं, पांच लड्डू देवता को अर्पित करें और बाकी बचे पांच लड्डू ब्राह्मण को दान कर दें। साथ ही ब्राह्मण की श्रद्धापूर्वक पूजा करें और उन्हें दक्षिणा दें। इसके बाद स्वयं भी तिल के दस लड्डुओं का भोजन करें। इसके बारे में मैं आपको राजा हरिश्चंद्र की कथा सुनाता हूँ। सतयुग में हरिश्चंद्र नाम के एक यशस्वी राजा हुआ करते थे। वे क्षत्रिय धर्म में चतुर, सज्जन स्वभाव, सत्यवक्ता और विद्वान ब्राह्मणों के आराधक थे। हे देवी, उनके राज्य में अधर्म का नाम तक नहीं था तथा कोई भी व्यक्ति गरीब, लूला लंगड़ा अथवा दुखी न था। सभी व्यक्ति रोग रहित तथा चिरायु होते थे। उनके राज्य में ऋषि शर्मा नाम के एक तपस्वी ब्राह्मण रहते थे। एक पुत्र को प्राप्त करने के पश्चात उनका स्वर्गवास हो गया। पुत्र का पालन पोषण उनकी धर्मपत्नी करने लगी। भिक्षा मांगकर वह विधवा ब्राह्मणी पुत्र का भरण पोषण करती थी। उस ब्राह्मणी ने माघ महीने में संकटा चतुर्थी का व्रत किया। वह सदैव गोबर से गणपति जी की मूर्ति बनाकर उसका पूजन किया करती थी। हे माते, भिक्षा मांगकर ही उसने तिल के दस लड्डू बनाए। उसी के मध्य उसका पुत्र गणेश जी की प्रतिमा अपने गले में बांधकर कहीं खेलने चला गया। तब एक चांडाल कुम्हार ने उस ब्राह्मणी के पांच साल के बालक को जबरदस्ती पकड़कर अपने आवा में बिठाकर उस आवे को बंद कर दिया और मिट्टी के बर्तनों को पकाने हेतु उसमें अग्नि दे दी। बच्चे की माता जब अपने बालक को ढूंढने लगी तब उसके न मिलने पर वह बहुत दुखी हुई। वह ब्राह्मणी रोती बिलखती हुई गणेश जी की प्रार्थना करने लगी। हे गणेश जी, हाथी के समान मुख वाले, विशाल काया वाले, आप मुझे दुखियारी की रक्षा कीजिए। हे लंबोदर, हे विनायक, हे चार भुजाओं वाले, हे मस्तक पर चंद्रमा को धारण करने वाले, हे दयावंत, मैं पुत्र के विरह में दुखी हूँ, आप मेरी रक्षा करें। इस तरह वह ब्राह्मणी आधी रात तक रोती बिलखती रही। सुबह हो जाने पर कुम्हार अपने पके हुए बर्तनों को देखने के लिए आया। जब उसने आवा खोलकर देखा तो उसमें जांघ के बराबर पानी इकट्ठा हुआ था और पानी में बैठे हुए बालक को खेलते हुए देखा। इस आश्चर्यजनक घटना को देखकर वह आश्चर्यचकित हो गया और डर के मारे कांपने लगा। इस अद्भुत घटना की खबर उसने राज दरबार में आकर दी और उसने अपने द्वारा किए दुष्कर्म को भी राज्यसभा में बता दिया। कुम्हार ने कहा कि हे महाराज हरिश्चंद्र, मैं अपने बुरे कार्य के लिए मृत्यु के योग्य हूँ। उसने पुनः कहा कि महाराज, अपनी पुत्री के विवाह हेतु मैंने अनेक बार मिट्टी के बर्तनों को पकाने के लिए आवा लगाया, लेकिन मेरे बर्तन कभी नहीं पके और हमेशा कच्चे ही रहे। तब मैंने डरकर एक तांत्रिक से इसकी वजह पूछी। उसने कहा कि तुम बिना बताए किसी लड़के की बलि चढ़ा दो तो तुम्हारा आवा पक जाएगा। मैंने विचारा कि मैं किसके बालक की भेंट चढ़ाऊं।
जिस किसी के बालक की भेंट चढ़ाऊंगा वह मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा। इसी डर के कारण हे महाराज, मैंने पूरी तरह यह तय किया कि इस बालक को ही मैं आवे में बिठाकर अग्नि लगा दूंगा। मैंने अपनी पत्नी से सलाह की कि ऋषि शर्मा ब्राह्मण का स्वर्गवास हो गया है और उसकी विधवा पत्नी भिक्षा से अपना पेट भरती है, वह इस बालक का क्या करेगी। मैं अगर इसके बालक की भेंट चढ़ा दूं तो मेरा आवा पक जाएगा। मैं इस घोर पाप कर्म को करके रात चिंता रहित होकर सो गया। सुबह जब मैंने आवा खोला तो मुझे दिखाई दिया कि इस बालक को मैं जिस तरह बैठा के गया था वह उसी प्रकार बिना डर के बैठा है और उस आवे में जांघ तक पानी भरा हुआ है। इस भयानक दृश्य से मैं कांप गया और इसकी जानकारी देने में आपके पास आया। कुम्हार की बातें सुनकर राजा बहुत ही हैरान हुए और उस बालक को देखने के लिए गए। वहां बालक को आनंद पूर्वक खेलते हुए देखकर मंत्री से राजा ने कहा कि यह क्या बात है, यह लड़का किसका है, इसका पता लगाओ। इस आवे में जांघ जितना पानी कहाँ से आया? बालक को ना तो अग्नि ने जलाया और ना ही ये भूख प्यास से व्याकुल है। इस आवे में उसी प्रकार खेल रहा है जैसे अपने घर में खेल रहा हो। राजा इस प्रकार की बातें कर रहे थे कि तभी वह विधवा ब्राह्मणी रोते सिसकते हुए वहां आ पहुंची। वह कुम्हार को कोसने लगी। जिस तरह गाय अपने बछड़े को देखकर रंभाती है, वही दशा उस ब्राह्मणी की भी थी। वह ब्राह्मणी अपने बालक को गोद में लेकर प्यार करने लगी और कांपती हुई राजा के सामने बैठ गई। राजा हरिश्चंद्र ने पूछा, हे ब्राह्मणी, क्या तू कोई जादू टोना जानती है या तूने कोई धर्म का कार्य किया है जिसके फलस्वरूप बच्चे को अग्नि छू न सकी? राजा के ऐसा कहने पर ब्राह्मणी बोली, हे महाराज, मैं कोई जादू टोना नहीं जानती और ना ही कोई तपस्या योग आदि की विधि ही जानती हूँ। हे महाराज, मैं तो संकट नाशक गणेश चतुर्थी का व्रत करती हूँ। इसी व्रत के प्रभाव के कारण मेरा पुत्र जीवित बच गया। ब्राह्मणी की बात सुनकर राजा ने आदेश दिया कि मेरे राज्य की समस्त जनता इस संकट नाशक गणेश चतुर्थी के व्रत को करे। राजा ने कहा, हे पतिव्रते, तू धन्य है। इस दिन से नगर में सभी लोग प्रत्येक माह के गणेश चतुर्थी का व्रत करने लगे। श्री कृष्ण जी ने कहा, हे युधिष्ठिर, आप भी इस उत्तम व्रत को कीजिए। इस व्रत को करने से आप राज्य को प्राप्त करेंगे तथा आपकी सभी इच्छाएं पूर्ण होंगी। भगवान श्री कृष्ण के वचनों को सुनकर युधिष्ठिर बहुत प्रसन्न हुए और माघ कृष्ण चतुर्थी का व्रत करके निर्विघ्न राज का सुख भोगने लगे। सभी जन मिलके बोलो, भगवान श्री गणेश की जय, माता पार्वती की जय।
ओम गम गणपते नमः। उम्मीद है दोस्तों आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, परिवारजनों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए। जय माता दी।